Laptop Buying Guide for Video Editing जी हाँ, अगर आप एक Video Editor हो या फिर बनना चाहते हो और अपने लेक नया Laptop ढूंड रहे हो तो मैं आपको समझा दूंगा कि कैसे Laptop चूस करें प्रोसेसर कौन सा होना चाहिए और रैम कितनी होनी चाहिए अब हाँ, वैसे तो Tech4Gamers एक Gaming Hardware का चैनल है जहाँ आपको Gaming Laptops, PC and Consoles की Knowledge मिलती है बट आप पूरे दिन गेम सोड़ी खेलोगे यार उस पर दूसर काम भी तो करोगे, लाग Video Editing और मैं 6-7 साल से Editing करता आ रहा हूँ जहाँ पहले 25-30,000 के Laptop से लेके 2,000,000 लखे PC में भी करी है तो मैं आपको बता सकता हूँ कि Editing के लिए कैसे चूज करे एक Laptop बाकी Starting में बता दो कि आज जब Video Editing के लिए आप Laptop ढूंड रहे होना तो YouTube के Reviews देख रहे होगे तो जादा Reviews ना Rendering Time पे फोकस करते हैं अगर इस Laptop ने 10 Minutes में render कर दिया इसने 12 Minutes में देखो, मैंदे साब से वो इतना Important नहीं है Important यह है कि Editing के Time वो कितना Smooth है मतलब हाँ Multi-Layer Timeline को जब Scrub कर रहे हो तो प्लेवेक Smooth है या फिर नहीं है Multiple Effects के बाद क्या आप Playback अटक रहे है इफेट्स एप्लाइन नहीं हो रहे है Software Crash हो रहा है तब मेरा जाता Time Waste होगा अच्छा, Let's address the elephant in the room क्योंकि बहुत लोग को doubt होगा कि या MacBook कैसा है So simply, अगर आप afford कर सकते हो ना तो MacBook से बढ़िया machine ही नहीं है Editing के लिए I would highly recommend कि वो ले लो बस हाँ, gaming नहीं कर पाऊगे और साथ ही आपके work पर भी depend करता है या battery life बहुत अच्छी मिलेगी Apple का जो खुद का silicon है मतलब की M1 and M2 वो best procedures में आता है अगर 1080p edit करनी है with multiple layers तो M2 MacBook Air से काम चल जाएगा timeline बिल्कुल smooth scrub हो पाएगी अगर आपको 4K edits करनी है या after effects चलाना है या even 3D modeling करनी है तो M2 MacBook Pro best है चोकि recently launch होई है उसमें आप अपने budget के हिसाप से अपनी ज़रुद के हिसाप से प्रोसेसर या फिर राम सेलेक्ट कर सकते हो तो ठीक है MacBooks की बात हो गई अप आते है Windows laptop पे जिनका discussion थोड़ा से लंबा चलेगा because उसमें options बहुत अब लेबर है सबसे पहले बात करते हैं प्रोसेसर की अब मैं अपना बताओ तो मैंने पुराने i3 पर भी Sony Vegas Pro में editing कर रखी है बट वो experience कुछ खास नहीं था laptop बहुत lag करता था उतना ज्यादा अच्छा है इसलिए minimum 4 code का प्रोसेजर तो होना ही चाहिए इससे नीचे तो जाना ही नहीं है हाँ उपन में 6 code, 8 code जितना ज्यादा उतना बढ़िया 1080p edit के लिए 4 code से काम चल जाएगा बट 4K में तो आपको 6 या फिर 8 code चाहिए otherwise आप proxies बना के भी कर सकते हो as an editor आपको पता यह होगा कि वो क्या होती है and हाँ minimum i5 या फिर फिर r5 होना चाहिए उसके लब आप चेक करना प्रोसेजर की base and boost clock base clock तब काम आती है जब आप normal edit कर रहे होते हो cuts बगा रहे होते हो and उस ताइम आपकी बैटरी बचेए but rendering के time या फिर heavy effects लगाने के time आपकी boost clock पर चल रहा होता है processor फिर बात करते ग्राफिक्स कार की तो वैसे editing ना मेली एक processor intensive task होता है इसलिए अगर discrete GPU ना भी होना तो चल जाएगा integrator में काम हो जाएगा पर long term के लिए अच्छा रहता है कि आप GPU होना चाहिए because आप हमेशे तो basic edit नहीं करते रहोगे तो इसे advanced and heavy effects भी यूज़ करना शुरू करोगे और अगर clients के साथ work कर रहे हैं तो deadlines meet करने के लिए fast rendering चाहिए इसमें भी GPU काम आएगा इसलिए आप 4GB का GPU ले लोगे तो ठीक है बढ़ हाँ अगर आप 3D काम करते हो then GPU बहुत important है उसमें भी VRAM जादा important होती है कि 10GB का है या 12GB का उसके लाबा इसमें भी GPU के core से फरेग पड़ता है तो अगर आपके बास graphics card है ना तो उसमें CUDA course जादा होने चाहिए तब भी better रहेगा AMD के के इसमें OpenCL कहते है उसे then RAM की बात करे तो 8GB से नीजे तो सोचना भी मत but preferable है कि या 1080p edits के लेना आप 16GB वादा laptop लो पर अगर 4K edits करनी है या फिर After Effects चलाना है या फिर 3D का काम है तो 32GB हील लेना फिर display की बात करें तो अगर budget problem ना हो तो IPS 4K 20Hz display ले लो but obviously वो case नहीं होगा आपका और मैं बता दू कि या color बहुत important होता है editing में तो कि आपको color correction करनी है color grading करनी पर दिए और even graphics designing और 3D में भी colors important है तो कि ऐसा ना हो ना कि आपकी display अच्छी नहीं थी इसकी वेज़े से आपको colors fade लग रहे थे and आपने saturation and exposure बढ़ा दिया but कोई viewer जो कि उस video को अच्छी screen पर देख रहा है उसे बहुत जादा over saturated लग रही है इसलिए preferable तो यह है कि आप IPS display लो उसके color बहुत बढ़िया होते है and 1080p की 60Hz के display दोड़ेगी but जादा refresh rate की ज़रुत रही है आपको as an editor बटना अगर 4K edits करनी है तो वैसी display preferable है although main है color coverage कि minimum 90% sRGB या फिर 72% NTSC होना चाहिए अब करने को तो आप 45% NTSC के TN panel में भी कर लो पर वो long term में अच्छा नहीं रहेगा because colors काफी खराब होते हैं उसके but budget problems है तो चलो VA panel ले लो फिर भी decent colors आपको देखने को मिल जाएंगे but TN तो बिल्कुल भी मत लेना परना कुछ लोग ए भी करते कि या laptop तो decent सी display वाला ले लिया बट फिर एक external monitor से connect कर लेंगे उसे क्योंकि आपको 15,000 की range में बड़िया monitors मिल जाते हैं और वो बड़े भी होते हैं फिर IPS भी मिल जाएगा तो अच्छा रहता है अगर monitor select करने में problem हो रही है न तो मेरी monitor buying guide देख लेना फिर size and way depend करता है कि आप कैसे editor हो फिर जितना स्कीन साइज हो उतना बेटर रहा था creative task के लिए बट फिर आपको travel भी तो गणना है लेकिन हागर आप घर पे बैट के एक कोने मेरेट कर रहे हो तो थोड़ा से heavy एंड बड़े laptops ले सकते हो तो थोड़ा से heavy एंड बड़े laptops ले सकते हो या फिर copy paste करनी होंगी जिसमें read-write speed बहुत important होती है इसलिए SSD ही लेना अगर 1TB नहीं तो 512Gb SSD ले लेना उसके लिए पोर्ट की बाद भी कर ले तो या USB 3S उपर तो होना ही चाहिए बट थंडर बोल्ट पोर्ट अगर हो तो बढ़िया है अगर आप एक external monitor लेना चाहर हो तो left monitor buying guide देखो और gaming laptop लेना है तो right में उसकी guide मिल जाएगी ये वीडियो अच्छे लेगे तो like, love, take for the game शाइब भी subscribe करो और मिलता हम आपसे के लिए वीडियो में तब तक के लिए टाटा बाई-बाई